सो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपका स्वागत है। तो आज हम संगीता मैम से कुछ और सवाल पूछना चाहेंगे। हम कैन we?
हाँ हाँ श्योर।
मैम आज मैं आपसे जानना चाहूँगा हिप्नोथेरेपी के बारे में। मैम ये होती क्या है?
हाँ, तो हिप्नोथेरेपी जो है एक तरह की जैसे हिप्नोथेरेपी थेरेपी है जो एक स्लीप लाइक स्टेट में होती है। जब कोई व्यक्ति रिलैक्स्ड होता है और शांत होता है तो हम उसकी healing, उसके ऊपर थेरेपी का काम कर सकते हैं, उसकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं। जैसे कि किसी को नींद नहीं आती है, किसी को लैक ऑफ कॉन्फिडेंस होता है, या पढ़ाई में बच्चे फोकस नहीं कर पाते हैं, कंसंट्रेशन नहीं कर पाते हैं। तो एक रिलैक्स्ड अवस्था में हम उसके Subconscious Mind को बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, उसके माइंड की पॉजिटिव प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। तो हिप्नोथेरेपी इसे कहते हैं।
और क्या मैम इसे कोई भी सीख सकता है? जैसे मैं एक स्टूडेंट हूँ तो क्या मैं इसको प्रोफेशनली भी आगे कंटिन्यू कर सकता हूँ?
हाँ बिल्कुल, जो स्टूडेंट्स हैं जैसे पढ़ रहे हैं पर साथ में प्रोफेशनली हिप्नोथेरेपी, Reiki, ये सब टेक्निक्स आप लोग सीख कर प्रोफेशनली फ़ायदा उठा सकते हैं इसका, और आप लोगों की मदद भी कर सकते हैं। क्योंकि आजकल आपने देखा होगा लॉकडाउन की वजह से, कोरोना की वजह से लोग बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में हैं। तो हिप्नोथेरेपी डिप्रेशन पे, अल्कोहलिज्म पे, स्मोकिंग पर, रिलेशनशिप पे, मनी के एरिया में बहुत अच्छा काम करता है, एरिया को ट्रांसफॉर्म करता है। क्योंकि हमारे नेगेटिव बिलीव जो होते हैं हमारे Subconscious Mind में, अचेतन मन में बहुत सारी नेगेटिव थॉट्स, थिंकिंग बैठ जाती हैं। फॉर एग्जांपल, अक्सर डिप्रेशन में लोग कहते हैं मुझसे तो कुछ काम ही नहीं होगा, मैं कर ही नहीं सकता हूँ, लाइफ बेकार है। तो ये सब नेगेटिव थॉट्स उसके Subconscious Mind में बैठ गई हैं। तो हिप्नोथेरेपी के द्वारा हम उसके Subconscious Mind में एक नया जीवन डाल सकते हैं, एक नई पॉजिटिव एनर्जी डाल सकते हैं, उसकी लाइफ में लाइवनेस डाल सकते हैं कि वो ज़िंदगी में खुश कैसे रहे, ये हम उसे क्रिएट कर सकते हैं उसके लिए कि और वो खुश रह सकता है, उसके अंदर बहुत पॉजिटिव बदलाव ला सकते हैं हम।
Okay ma'am. So ma'am next question is how does it work? ये काम कैसे करती है मैम?
हाँ, तो ये आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा कि ये काम कैसे करती है। तो जो हमारा क्लाइंट होता है या पेशेंट होता है, उसको हम पूछते हैं उसकी लाइफ की क्या इश्यूज़ हैं, वो कहाँ कहाँ अटका हुआ है, चाहे वो पढ़ाई में अटका हुआ है। कई लोग लव अफेयर में अटके रहते हैं कि उनका एक या दो ब्रेकअप्स हो गए हैं, उसके बाद वो परेशान हैं। तो हिप्नोथेरेपी जो है वो देखती है कि हम बैकवर्ड्स जाते हैं कि उसकी वहाँ पे जो है परेशानियों को दूर करते हैं। उसके Subconscious Mind में बहुत सारे नेगेटिव बिलीव्स, जैसे मैंने पहले कहा है, बैठ जाते हैं कि आ, मेरे को कोई प्यार नहीं करता, मेरा जीवन तो ऐसी है, I am unloved. तो ये जो Subconscious Mind में बिलीव्स हैं तो ये हम निकालते हैं। तो पहले हम इसका प्रोसेस ऐसा होता है, पहले हम उससे बातचीत करके उसको बताते हैं कि आ, उसकी लाइफ में जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं कुछ कुछ पास्ट की वजह से आ रही हैं, पिछले जो घटनाएं हैं उनका इम्पैक्ट उसके अंदर इतना भरा हुआ है, उसके Subconscious Mind में इतना इम्पैक्ट है कि वो अभी तक उसको हर समय यही लगता है, डर लगा रहता है कि अब मेरे साथ दोबारा ऐसा ना हो जाए। तो उसकी वजह से वो व्यक्ति अपनी लाइफ में दूसरे लव को आने ही नहीं देता। या कोई स्टूडेंट है वो किसी सब्जेक्ट में फ़ेल हो गया, जैसे आप लोगों के साथ अक्सर होता होगा, ऐसा होता है कि किसी सब्जेक्ट में आप कोई नंबर कम आए और फिर आपको उस सब्जेक्ट से डर लगने लगता है।
हाँ जी मैम। बिल्कुल मैम, बिल्कुल।
ऐसा हुआ है ना किसी सब्जेक्ट में, तो जिस सब्जेक्ट में आपको डर लगने लगता है फिर आप कहते हो ये मेरे बस का नहीं है और मैं पढ़ नहीं सकता हूँ, पर आपको पढ़ना तो पड़ेगा ही।
हाँ जी।
आपने वो सब्जेक्ट लिया है, जैसे कि मैथमेटिक्स है, अब लिया है तो अब आपको बारहवीं तक तो अवश्य आपको करना पड़ेगा जिन्होंने मैथमेटिक्स लिया है। तो हम Hypnosis में ले जा के उस घटना, जो पहली बार उससे घटना घटी है, फेलियर की, या टीचर ने डांटा, या उसने होमवर्क नहीं करा, या रिज़ल्ट उसका ख़राब आया, उसकी बेइज्जती हुई, या माँ बाप ने डांट दिया, तो ये घटनाएं उसके Subconscious Mind में इम्पैक्ट डाल रही हैं, एक फियर डाल रही हैं कि मेरे बस का नहीं है। तो हम उसी उसको रिग्रेस करते हैं, उसको वापस उस इंसिडेंट में रिकॉल कराते हैं, उसकी मेमोरी बैंक में उस इंसिडेंट में ले जाते हैं और वहाँ पे उस इंसिडेंट को वो दूसरे पर्सपेक्टिव से देखे, तो वो जो उसकी ब्लॉक्ड एनर्जी है, पुरानी जो इमोशंस हैं एंगर के, फियर के, सप्रेशन के या सेल्फ हेट्रेड के, वो निकल जाते हैं। तो वो इमोशनल एनर्जी जो है उसको हटाने से एक नई फ्रीडम उसे मिल जाती है, नई उसे जागरूकता आ जाती है, नई अवेयरनेस के साथ वो ये अपने आप में कैपेबिलिटी फील करता है कि मैं कर सकता हूँ और मैथ्स मेरे लिए बहुत बेनिफिशियल है। तो जब उसकी ये सोच हो जाती है तो परफॉर्मेंस पे इफ़ेक्ट पड़ता है।
ओके मैम। मैम क्या इसके और भी फ़ायदे हैं?
हाँ, इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। कॉन्फिडेंस में लोगों को फियर, मैंने एक क्लाइंट के साथ काम कर रहा था, उसे लिफ्ट में चढ़ते वक्त बहुत डर लगता था। तो जब हमने हिप्नोथेरेपी का सेशन लिया तो उसने अगले दिन बताया कि मैं तो लिफ्ट में आया हूँ और जीवन के तीस साल में पहली बार मैं लिफ्ट में चढ़ पाया। तो कई बार लोगों को लिफ्ट में चढ़ने से डर लगता है, किसी को एरोप्लेन में उड़ने से डर लगता है। तो ये ये फियर्स जो हैं, हम तो कह सकते हैं भाई ये इसमें डरने की क्या बात है, बट उस बंदे के लिए वो फियर नहीं है, वो रियलिटी है, वो सच्चाई है कि मैं प्लेन में नहीं चढ़ सकता हूँ, प्लेन में चढ़ने से मेरे को कुछ मौत हो जाएगी या मैं मर जाऊँगा। तो उसके लिए तो वो सच्चाई है, मेरे लिए है कि नहीं ये इमेजिन कर रहा है। तो जो हमारा Subconscious Mind है वो इमेजिनेशन और रियलिटी में फ़र्क नहीं समझता। तो हम उसको इमेजिन करवाते हैं Hypnosis में ले जाके कि वो इमेजिन करे कि वो प्लेन में जा रहा है और वो सुरक्षित है और पॉजिटिव है।
तो जब वो इमेजिन करता है तो उसके Subconscious Mind बिलीव करने लगता है कि हाँ मेरे लिए सेफ़ है, उड़ना मेरे लिए सेफ़ है एरोप्लेन में, तो वो एरोप्लेन में फ़्लाई कर सकता है। तो हम इमेजिनेशन के थ्रू उसका वो सारा जो एनर्जी उसकी ब्लॉक्ड है, फियर की एनर्जी है, उसको कन्वर्ट कर देते हैं सेफ्टी और हैप्पीनेस की एनर्जी में।
मैम मैं ये जानना चाहूँगा कि Reiki और हिप्नो हिप्नोथेरेपी में क्या फ़र्क है?
हाँ, ये आपने बहुत अच्छा पूछा कि Reiki और Hypnotherapy में थोड़ा सा फ़र्क है, क्योंकि Reiki में हम जो है Subconscious Mind पे काम नहीं करते, हम एनर्जी हाथों से healing करते हैं। तो हाथों से हमने अपनी प्रॉब्लम को या हमारी बॉडी को एनर्जी दी, ऊर्जा दी और वो healing हो गई। तो फिज़िकल प्रॉब्लम में तो Reiki बहुत अच्छा काम करती है, पर कभी-कभी जो Subconscious Mind में हमारे बिलीफ सिस्टम बैठ गया है, जो हमारे मन में थॉट्स बैठ गई हैं, जो नेगेटिव एनर्जी बैठ गई है, फियर की, एंगर की, डिप्रेशन की, वो कई बार Reiki में ज़्यादा टाइम लगता है उसको हील करने में। Hypnotherapy के एक सेशन में वो एनर्जी निकल जाती है। तो Hypnotherapy का एक सेशन और कई बार Reiki के दस सेशन बराबर होते हैं जब उसके Subconscious Mind में फियर्स, डिप्रेशन, इस तरह के इमोशंस होते हैं। तो अगर हम कॉम्बिनेशन Reiki और Hypnotherapy का करें अपने पेशेंट के लिए, अपने क्लाइंट के लिए, तो इन दोनों की कॉम्बिनेशन बहुत अच्छी बैठती है। और मैंने अपने एक्सपीरियंस में भी देखा है, मेरी एक क्लाइंट थी अमेरिका की और उनको कर्व्ड वो था बैकबोन, तो मैं उनके साथ हिप्नोस Hypnotherapy का सेशन लेती थी पहले दस पंद्रह मिनट, ताकि उनके Subconscious Mind में ये बैठ जाए कि वो स्वस्थ हो सकती हैं, और फिर वो Reiki एनर्जी देती थी, तो उनकी रिजल्ट्स बहुत औसम आते थे और वो बैठ नहीं पाती थी, व्हील चेयर पे वो रिस्ट्रिक्ट हो गई थी। और ये Hypnotherapy और Reiki का सेशन लेने के बाद दो महीने के अंदर अंदर वो लेडी एक घंटा वॉक करने लगी थी, चार पाँच घंटे किचन में काम करती थी, वॉक करती थी, खड़े रह के काम कर पाती थी और अपना जो भी नॉर्मल रूटीन है वो कर पाती थी। तो मैं ये नहीं कह सकती कि Hypnotherapy बेटर है या Reiki बेटर है, पर दोनों की कॉम्बिनेशन बहुत अच्छी है।
Right ma'am, that's awesome. Ma'am I think हमने सारे पॉइंट्स कवर कर लिए जो एक नॉर्मल इंसान पूछना चाहेगा Hypnotherapy के बारे में। So I request you also to do subscribe my channel and hit a like button. Thank you ma'am.
Thank you. And आप मेरे को Hypnotherapy सेशंस या Reiki Healing वर्कशॉप के लिए भी कॉल कर सकते हैं मेरे नंबर पे nine eight one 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 four two two four nine. Thank you.